I am Rukmani Sharma and today I am going to teach you how to speak English fluently. लेकिन इंग्लिश बोलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? क्या केवल आप रूल्स रट लें, that is enough, और या वर्ड मीनिंग याद कर लें वो पर्याप्त है? नहीं, खाली ये करने से कुछ नहीं होने वाला है। आप कितने भी बुक्स पढ़ लीजिए, कितने रूल सीख लीजिए, कितनी वीडियो देख लीजिए, जब तक आप इस वीडियो को देख के इसमें दिए गए स्टेप्स को फॉलो नहीं करेंगे तो आप इंग्लिश बोल ही नहीं सकते। तो चलिए मैं आपको गाइड करती हूँ कि आपको करना क्या होगा। Number one, speak a little English every day. थोड़ी थोड़ी अंग्रेजी जैसे आप आ, सीखना शुरू करते हैं और कोशिश करना शुरू करते हैं कि इंग्लिश में बात करें, तो चाहे कैसी भी इंग्लिश बोली जाए आपसे, आप बोलिए, तो ज़रूर बोलना है आपको। तो आप धीरे धीरे पाएंगे कि day by day you are improving, कि धीरे धीरे सुधार हो रहा है आप में। Second thing, second step is train yourself to think in English. अपने दिमाग में बातों को इंग्लिश में सीखने की प्रैक्टिस करिए, बोलने की प्रैक्टिस करिए, सोचने की प्रैक्टिस करिए। मान लीजिए अरे मुझे बाज़ार जाना है, आपको ये सोचना है, तो इसे इंग्लिश में सोचिए, I have to go to market, मुझे पानी दे दो ज़रा प्लीज़, ये नहीं, गिव मी वाटर। तो इंग्लिश में सोचिए आप, क्योंकि जब हम कोई बात करते हैं तो हर समय हम ये नहीं सोचते कौन सा वर्ड यूज़ करें, कौन सा टेंस यूज़ करें। ऑटोमेटिकली सेंटेंसेस हमारे मुंह से निकलते जाते हैं। माइंड और माउथ दोनों का सिंक्रोनाइजेशन परफेक्ट होता है। इंग्लिश के साथ भी आपको ये करना होगा। Third is don't be afraid to make mistakes. बहुत सारे लोग मन मन में तो सोचते रहते हैं, लेकिन वो दूसरों के सामने नहीं बोल पाते। डर लगा रहता है कहीं हम मिस्टेक करेंगे और पकड़ लेगा कोई हमारी और इंसल्ट कर देगा। नहीं, मिस्टेक से मत डरिए। हर कोई बोलने वाला पहले मिस्टेक ही करता है, उसके बाद धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होता है। Next, read English newspaper. English newspaper पढ़िए, जितना समझ में आए, जो इजी न्यूज़ हैं उनको आप पढ़िए, लेकिन पढ़ना ज़रूरी है। Watch English movies with subtitles. आजकल तो बहुत सारी इंग्लिश मूवीज़ क्या हिंदी मूवीज़ भी आती हैं सब टाइटल्स वाली, उनको ध्यान से देखिए। इंग्लिश मूवीज़ का इसलिए इसमें मैंने सजेशन दिया है कि इंग्लिश में जब डायलॉग डिलीवरी होती है और जब हम फास्ट बोलते हैं तो बहुत सारे वर्ड मिक्सअप हो जाते हैं। हिंदी में ऐसे ही बोलते हैं आप, मैं स्कूल जा रही हूँ। अब जा रही हूँ तो कुछ नहीं होता, जा रही तो अलग ही वर्ड होता है। बोलना क्या चाहते हैं, मैं स्कूल जा रही हूँ। ये बात इंग्लिश लैंग्वेज में भी होती है। तो इसीलिए इंग्लिश की मूवी देखिए और साथ में सब टाइटल देखिए और सोचने की कोशिश करिए कि जो कैरेक्टर है सामने वो क्या बोल रहा है। Listen English songs, English songs को सुनना शुरू करिए। शुरू में बिल्कुल समझ नहीं आएंगे, लेकिन आप एक महीना सुनेंगे, डेढ़ महीना सुनेंगे, फिर समझ में आने लगेगा। Next, talk to yourself. अपने आप से बात करिए इंग्लिश में। मान लीजिए इंटरव्यू में जाना है आपको, तो या इंग्लिश से में क्लास में आपको बात करनी है, तो इन सेंटेंसेस को अपने मन में बात करिए कि दूसरा मुझसे क्या पूछेगा और मैं उसे क्या जवाब दूंगा। Next, listen English sentences and repeat it. जब भी आप कोई वीडियो देखते हैं या कोई कहीं भी आप सुन रहे हैं सेंटेंसेस, टीवी में सुन रहे हैं, उनको रिपीट करिए, क्योंकि रिपीट करने से जो चीज़ें होती हैं वो हमारे माइंड में एम्बेडेड हो जाती हैं, यानी कि बिल्कुल जड़ जाती हैं, रूटेड हो जाती हैं, तो वो ऑटोमेटिकली फिर हमारे सामने आने लगती हैं। Memorize English sentences as much as you can. देखो, शुरू में तो रटना ही पड़ता है, चाहे भले ही कोई कितना ही कहे कि रटने की जरूरत नहीं है, रटिए मत समझिए, रटने मत, रटिए मत समझिए, लेकिन शुरू में हर कोई रटता ही है। तो आप भी कुछ सेंटेंसेस जो आपको समझ में आ रहे हैं उनको याद करिए, उनको रिपीट करिए और उनको बोलिए, यूज़ करिए। Improve English pronunciation. Pronunciation important चीज़ होती है, तो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन को जानने की और वैसा ही बोलने की कोशिश करिए। Use what you have learned immediately. जो भी आपने आज सीखा है, मतलब आपने कोई वीडियो देखी, कोई शॉर्ट देखा, उसमें आपको दो सेंटेंसेस भी समझ में आए हैं, तो आप उनको तुरंत ही यूज़ करिए। नेक्स्ट, बी मोटिवेटेड। अपने आप को मोटिवेटेड रखिए कि मैं भी एक दिन इंग्लिश बोल पाऊँगा। One day I will also speak English language. अगर आप इस, अगर आप सोचेंगे अरे मुझसे तो बोला ही नहीं, क्योंकि शुरू शुरू में क्या होता है कि जैसे ही आप दूसरों के सामने बोलने की कोशिश करते हैं तो फियर आपके माइंड को ग्रिप कर लेता है। ये डर कि कहीं इंसल्ट ना हो जाए, कहीं आप बोल ना पाए। शुरू शुरू में हर किसी के साथ ऐसा होता है भाई, तो आप उससे डिस्करेज नहीं होना है।
एक बार होगा, दो बार होगा, तीसरी बार नहीं होगा, फिर आप बोल ही लेंगे। तो मोटिवेटेड रहना है। Maintain a diary in English. जो भी कुछ आपके साथ हुआ दिन भर में, चाहे आप उसके बारे में फाइव सेंटेंसेस लिखें, but you should write in English. वो अंग्रेजी में लिखिए। प्रैक्टिस स्पीकिंग डेली, डेली बोलने की भी प्रैक्टिस करिए। अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करेंगे तो इंग्लिश बोलने से आपको कोई नहीं रोक सकता। You will be able to speak very fluently in front of each and every one. So start from today. Thank you for watching the video.